नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का जस्ट इन Hindi YouTube channel के इस नए वीडियो में। दोस्तों, लड्डू गोपाल कृष्ण भगवान का ही शिशु रूप है और जैसा भगवान का रूप होता है वैसा ही उनका स्वभाव भी होता है। इसलिए इस रूप में भगवान का शिशु भाव रहता है और आप उनको छोटे बच्चे की तरह जितना लाड़ प्यार दे सकते हैं वही उनकी सच्ची भक्ति होती है। सारी बात यहाँ पर श्रद्धा और भावना की है, क्योंकि लड्डू गोपाल भगवान भक्त के भावों के ही भूखे होते हैं। भगवान अपने इस रूप में सोते हैं, जागते हैं और सारी बाल क्रीड़ाएँ यानी खेल करते हैं जो एक छोटा बच्चा करता है। आपके लिए ये भी जानना जरूरी है कि लड्डू गोपाल जी का मंत्र, जिसे संतान गोपाल मंत्र भी कहते हैं, वो क्या है, इस मंत्र को कैसे पढ़ा जाता है और इसके क्या लाभ हैं। चलिए जानते हैं ये सब कुछ इस वीडियो में। लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर आप भी लड्डू गोपाल के प्रेमी हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखिए जय कन्हैया लाल की। तो दोस्तों, लड्डू गोपाल भगवान का संतान गोपाल मंत्र है ओम देवकी सुत गोविंद वासुदेव जगतपते देहि में तनयम कृष्ण त्वामहम शरणम गतः। वैसे तो यह मंत्र जाप अच्छी संतान पाने के लिए किया जाता है, पर आप अपने पैदा हो चुके बच्चों से जुड़ी समस्याओं के समाधान के लिए भी इस मंत्र का जाप कर सकती हैं। नहा धोकर साफ सुथरे वस्त्र पहनकर शुद्ध रुद्राक्ष या स्फटिक की माला से जाप करें। इस मंत्र जाप को करने के लिए अपने दाएँ हाथ की तर्जनी उंगली पर माला रखकर अंगूठे से एक एक मंत्र पढ़कर माला को आगे बढ़ाते जाएं। कोशिश करें कि इस मंत्र के एक लाख जप आप पूरे करें, जिससे यह आपके लिए सिद्ध हो सके। एक लाख बार इस मंत्र के पूरे हो जाने पर इसके दसवें अंश यानी दस हजार मंत्रों से हवन करवा लीजिए। हवन के बाद ब्राह्मणों को अपनी श्रद्धा और क्षमता के अनुसार भोजन करवाकर उचित दान दक्षिणा देकर आशीर्वाद ले लीजिए। अब हम आपको बताते हैं कि लड्डू गोपाल की सेवा करने से क्या फल मिलता है। जब आप भगवान के प्यारे शिशु रूप की देखभाल और सेवा करेंगे तो आपका मन अपने आप ही बहुत प्रसन्न हो जाएगा, परिवार में भी खुशहाली आएगी। परंतु भगवान की पूजा मन में लालच रख के ना करें। आप इसको ऐसे समझें कि जैसे प्रकृति में हर बात का स्वाभाविक रिएक्शन होता है, उसी तरह जब आप कोई अच्छा कार्य करते हैं और भगवान की पूजा आदि करते हैं तो उसके स्वाभाविक असर से आपका मन और आसपास की परिस्थितियां और भी बेहतर काम करने के लिए अनुकूल हो जाता है। इसके अलावा बच्चों को हमेशा निर्दोष और सकारात्मक एनर्जी से भरपूर माना जाता है। फिर लड्डू गोपाल तो स्वयं सकारात्मक एनर्जी के सागर भगवान ही हैं, तो उनके घर में रहने से और उनको देखने भर से ही परिवार के सभी लोगों के दुख दर्द अपने आप दूर हो जाते हैं।
भगवान कृष्ण का यह शिशु स्वरूप अपने भक्तों की सभी सही मनोकामनाओं को जरूर पूरा करता है। आपकी जो भी मनोकामना है उसे भगवान लड्डू गोपाल जी के कान में बता दीजिए, वह जरूर पूरी होंगी। अब हम आपको बताते हैं लड्डू गोपाल को घर में रखने के नियम। लड्डू गोपाल भगवान की भक्ति का अर्थ उनका छोटे बच्चे की तरह ध्यान रखना है। उनका अच्छे से ध्यान रखने के लिए कुछ नियम बताए गए हैं, इनका ध्यान रखें। जैसे लड्डू गोपाल भगवान को हर रोज समय पर सुबह स्नान कराइए, जैसे किसी छोटे बेबी को कोमलता के साथ स्नान कराया जाता है। उनको खाने के लिए माखन, मलाई और मिश्री का भोग चढ़ाइए, जिसे उनके सामने थोड़ी देर रखा भी रहने दीजिए। उनके लिए छोटा सा पालना झूला बनाकर धीरे-धीरे झुलाइए। ठंड बढ़ने पर उनको प्यार से साफ सुथरी छोटी सी चद्दर से ओढ़ा दीजिए। हर दिन लड्डू गोपाल भगवान की आरती जरूर करिए। रात में उनको प्यार से सुला दीजिए, जैसे किसी छोटे बच्चे को लोरी गाकर सुलाते हैं। कभी भी उनको घर में ताला बंद करके अकेला न छोड़ें और कहीं ज़रूरी काम से जाना ही पड़ जाए तो परिवार के किसी सदस्य या किसी विश्वास पात्र को उनका ख्याल रखने की जिम्मेदारी देकर जाएं। जब आप लड्डू गोपाल भगवान की पूजा करना शुरू करेंगे तो उसमें इतना रम जाएंगे कि आपको बहुत आनंद आने लगेगा। पर उनकी पूजा के लिए बताए गए नियमों का ज़रूर ध्यान रखिए, फिर आपके घर में हमेशा खुशियां ही खुशियां रहेंगी। तो दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। आशा करती हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक करिएगा, हमारे जस्ट इन Hindi चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, जिससे कि आपको हमारे हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और साथ ही इस वीडियो को जमकर शेयर करिएगा। धन्यवाद।